कि आप सबको पता है कि UP scholarship को लेकर बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। गाइस बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो करेक्शन को लेकर परेशान हैं कि सर मैं करेक्शन नहीं कर पा रहा हूं। तो गाइस मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं कि आपको करेक्शन कैसे करना है और गाइस करेक्शन का पोर्टल ओपन भी हो चुका है। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको स्टेप टू स्टेप बताने वाला हूँ। एंड गाइस बहुत से ऐसे Status है ना जिनका पैसा आज की डेट में आया हुआ है, जो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। एंड गाइस बहुत से ऐसे Status हैं जो कल की डेट में वेरीफाई होने वाले हैं। तो गाइस ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। गाइस सबसे पहले गाइस यहाँ पे आपके लिए एक लेटेस्ट अपडेट है कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका Status वेरीफाई तो गाइस हो रहा है, बट वेरीफाई होने के बाद कुछ अदर शो कर रहा है। यहाँ पे गाइस ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम ये आपके साथ भी हो सकता है, तो प्लीज़ आप इसको स्किप करके मत देखना। ओके, तो गाइस यहाँ पे क्या है कि बहुत से ऐसे Status यहाँ पे अभी अपडेट होकर यहाँ पे क्या है verify recommended by district scholarship committee यहाँ पे इनका शो कर रहा है। लेकिन गाइस प्रॉब्लम क्या प्रॉब्लम क्या है कि U I D never enable for D B T and beneficiary has been create based on account, ऐसा इनका शो कर रहा है। मतलब गाइस क्या है कि इन, इन, इनका आधार कार्ड इनेबल कभी भी नहीं हो सकता है डीबीटी के लिए। गाइस यहाँ पे नेवर इनेबल फॉर डीबीटी मतलब मतलब कि कभी भी इनेबल नहीं हो सक, हो सकता है डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर के लिए। तो गाइस अब क्या है कि ऐसे में इनका वेरीफाई तो है, गवर्नमेंट वाले बोल रहे हैं, डीडब्ल्यू वाले बोल रहे हैं कि इनका सब कुछ मेरी तरफ से ओके है, लेकिन इनके बैंक की तरफ से ओके नहीं है। तो अगर ये बैंक सही कर लेंगे तो इनका पैसा आ जाएगा। तो गाइस अब आपको करना क्या चाहिए, देखिए क्या है, मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि आपको पता है कि करेक्शन का पोर्टल ओपन हो चुका है और करेक्शन के टाइम गाइस क्या करना है, आपको आपका जो बैंक डिटेल है ना उसको चेंज कर देना है। अगर आप बैंक डिटेल को चेंज कर देंगे तो आपका पैसा आपके खाते में आ जाएगा। गाइस आप सबको पता है कि जो पैसा आपका आता है वो आधार कार्ड के माध्यम से ही आता है, एपीबीएस के माध्यम से आता है। Guys Aadhaar payment base system के माध्यम से आपका पैसा आता है। अगर आप इसको सही नहीं करेंगे तो आपका पैसा नहीं आ पाएगा, जो कि गाइस यहाँ पे आप साफ साफ फेस कर सकते हैं, यहाँ पे ये प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हो, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। ओके, अब गाइस यहाँ पे क्या है, गाइस यहाँ पे बहुत से ऐसे बच्चे यहाँ पे देखिए वेट, यहाँ पे गाइस यहाँ पे क्या है, एक लेटेस्ट कमेंट यहाँ पे है कि ब्रो मेरे दोस्त की क्लास इलेवंथ की sc कैटेगरी की ग्यारह सौ छियासी रेंज आई है लेकिन मेरी नहीं आई है, सब कुछ वेरीफाई है लेकिन मेरे नहीं आया है। सेवन ट्वेल्व दो हज़ार बाईस को वेरीफाइड हुआ और उसका भी इसी डेट में इसी इसी डेट पर वेरीफाई हुआ था। गाइस यहाँ पे क्या है, वेट यहाँ पे गाइस वेट, तो गाइस मतलब कि इनका जो Status था सेम डेट में वेरीफाई हुआ था। इनका कहना है कि इनके दोस्त का पैसा आ चुका है लेकिन इनका पैसा नहीं आया है। तो गाइस मैंने आपको सुबह वाले वीडियो में बताया था कि अगर मान लीजिए आपका जो करेक्शन है, सॉरी अगर आपका जो पैसा है, मान लीजिए आपका दोस्त ने क्या होता है गाइस ना, बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो पहले चरण में आवेदन करते हैं और गाइस बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो सेकंड चरण में आवेदन करते हैं। गाइस पहले चरण का मतलब गाइस क्या है कि बहुत से बच्चे क्या होते हैं जून से लेकर अक्टूबर महीने तक आवेदन कर लेते हैं तो उनका फर्स्ट फेज में पैसा आता है। बहुत से बच्चे क्या करते हैं गाइस नवंबर में अप्लाई करते हैं, दिसंबर में अप्लाई करते हैं, उनका सेकंड फेज में पैसा आता है। तो ऐसे में इसकी वजह से गाइस आपका वेरीफाई भले शो कर रहा है लेकिन गाइस आपका पैसा है वो लेट आएगा। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए इसके बारे में तो पिछला वाला वीडियो आप चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको सब कुछ बेहतर समझ में आ जाएगा। अगर अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम्स है जो मैंने आपको विस्तार से बताया हुआ है तो आपको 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 समझ में आ जाएगा। ओके, अब गाइस यहाँ पे मैंने ये भी क्लियर कर दिया है। अब यहाँ पे main clear guys main doubt क्या है कि आखिर में करेक्शन का पोर्टल क्यों ओपन नहीं हो रहा है और कौन से साथ करेक्शन कर पाएंगे। गाइस मैं आपको बस इतना ही बताना चाहूँगा कि जितने भी छात्र हैं, अगर आप नौवीं में पढ़ रहे हो या फिर दसवीं में पढ़ रहे हो या फिर ग्यारहवीं में पढ़ रहे हो या फिर आप बारहवीं में पढ़ रहे हो, तो फाइनली आपका करेक्शन का पोर्टल ओपन हो चुका है। अगर गाइस आप सब यहाँ पे अदर देन इंटरमीडिएट वाले हो, मतलब कि आप सब क्या हो, ग्रेजुएशन वाले हो, बीए कर रहे हो, बीएससी कर रहे हो, तो गाइस आपके लिए अभी करेक्शन का पोर्टल ओपन नहीं हुआ है, तो आप सब करेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो आप सब थोड़ा वेट कर लो, शायद गाइस आपका कल कल के डेट में आपका करेक्शन का पोर्टल ओपन हो या फिर परसों के डेट में ओपन हो, लेकिन अभी हाल ही के लिए गाइस मैं देख रहा हूँ जितने भी छात्र नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं वाले हैं उनका ही करेक्शन का पोर्टल ओपन हो रहा है। और गाइस मैं आपको बस इतना ही बताऊंगा कि अगर आप ग्यारहवीं में हो या फिर बारहवीं में हो ना, या फिर नौवीं दसवीं में हो, तो अगर आपका करेक्शन का पोर्टल नहीं ओपन आप ओपन आप नहीं कर पा रहे हो, तो आप हमें क्या करना है, हमारे Instagram I D Yaduvanshi Y A D U V A N S H I Yaduvanshi two four five six पे गाइस आप मैसेज कर देना, मैं आप यहाँ पे आपका खुद से मैं रिप्लाई करके मैं आपका खुद से करेक्शन कर दूंगा। तो गाइस आपको प्रॉब्लम थोड़ा सा भी फेस नहीं करना है। अगर आप ग्यारहवीं बारहवीं के स्टूडेंट हैं, नौवीं दसवीं के हैं, तो आपको गाइस थोड़ा सा भी टेंशन नहीं लेना है। आप बस बेझिझक यहाँ पे मैसेज कर देंगे इंस्टाग्राम आईडी पे, मैं आपका सब कुछ वेरीफाइड करा कर मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगा। ओके, अब गाइस मेन मुद्दा यहाँ पे ये है कि आखिर में आपको करेक्शन कहाँ से करना है, कैसे करना है। तो गाइस मैंने आपको कई बार बताया कि अगर आपको करेक्शन करना है इसके लिए आप गूगल पर सर्च कर लेना boards exam dot com. Guys boards exam dot com एक ऐसी वेबसाइट है जहां से आप सब अपने करेक्शन को कर पाएंगे, अपने पैसे को चेक कर पाएंगे एंड गाइस अपने क्या है गाइस अपने Status को भी चेक कर सकते हैं। इसके लिए गाइस क्या करना है आपको, यहाँ पे देखिए बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम आप जब सर्च करोगे ना, यहाँ पे देखिए बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट आएगी, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेजेस आ जाएंगे। यहाँ पे गाइस आते ही आप यहाँ पे देख पाओगे ना, यहाँ पे क्या क्या है वेट, यहाँ पे गाइस यहाँ पे वेट, तो गाइस यहाँ पे वेट गाइस यहाँ पे मतलब कि गाइस आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएंगे ना, आपको नीचे आना होगा। नीचे आते ही गाइस यहाँ पे क्या है UP scholarship status दो हज़ार बाईस तेईस यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने गाइस एक नया पेज ओपन होगा, तो आपको गाइस नीचे आ जाना है। नीचे आते ही गाइस यहाँ पे क्या है आप देख पाएंगे ना, यहाँ पे है UP scholarship status दो हज़ार बाईस, यहाँ पे सॉरी गाइस आपको नीचे आना होगा ना, यहाँ पे क्या है चेक Status प्री मैट्रिक वाले हैं, फ्रेश वाले फ्रेश पे, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे। गाइस आप सब यहाँ से लॉगिन करके अपने करेक्शन को भी कर पाएंगे। जितने भी जितने भी छात्र हैं नौवीं से बारहवीं के बारहवीं तक तुरंत छात्र यहाँ पे करेक्शन कर पाओगे। आपको क्या करना है गाइस, बस यहाँ पे क्लिक करना होगा। प्री मैट्रिक वाले यहाँ पे प्री मैट्रिक पे क्लिक करेंगे और गाइस यहाँ पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट वाले हैं तो यहाँ पे पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट वाले फ्रेश वाले फ्रेश पे, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे क्लिक करेंगे। और गाइस यहाँ पे क्लिक करते ही गाइस आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेजेस ओपन होगा। आपको अपना डिटेल यहाँ पे फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करके आपका करेक्शन का पोर्टल ओपन हो जाएगा। गाइस जो भी गलती है आप उसको चेकआउट करके वहां पे सब कुछ ओके करके सबमिट कर सकते हैं। अगर गाइस आपसे नहीं हो पाता है तो आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी यदुवंशी टू फोर फाइव सिक्स पे मैसेज करके कंटेक्ट कर लेना। मैं वहां पर गाइस खुद से वेरीफाई कर दूंगा और मैं आप इसके लिए श्योर हूं कि मैं आपका वेरीफाई कर दूंगा। अब गाइस यहाँ मेन मुद्दा यहाँ पे ये आ रहा है कि आखिर में कल की डेट में कौन से स्टेट्स वाले हैं जिनका वेरीफाई होने वाला है। तो गाइस देखिए क्या है, कि मान लीजिए अगर आप टेंथ सॉरी अगर आप मान लीजिए बारहवीं के स्टूडेंट हैं या फिर गाइस बी ए के स्टूडेंट है बीएससी के ग्रेजुएशन किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट आप हैं तो कल की डेट में गाइस क्या है कि आपका Status अपडेट होने वाला है, जो मैंने आज की डेट में डी डब्ल्यू मैंने बात किया है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो गाइस कल की वीडियो में आपको लाइव प्रूफ रिकॉर्डिंग भी सुनाऊंगा। गाइस आपको पता है कि मैंने आपको कई बार रिकॉर्डिंग को सुनाए भी हैं, तो ऐसे में गाइस कल की डेट में आपको लाइव प्रूफ रिकॉर्डिंग सुनाने वाला हूँ, जिससे गाइस आपका डाउट्स क्लियर हो सके। एंड गाइस जो भी आपके क्वेश्चन है ना गाइस आप कमेंट कर देना, ताकि मैं जब भी डी डब्ल्यू में बात करूँ तो मैं आपकी क्वेरी में रख पाऊँ और मैं आपके बारे में पूछ सकूँ। तो गाइस आप इतना काम कर लेना। और गाइस मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी ना कि अगर आप सब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना एंड कोई क्वेश्चन होगा कमेंट कर देना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। Guys bye bye, take care.